हेलो गाइस, स्वागत है मेरे चैनल पर। आज हम कुछ ऐसे मेडिकल डिवाइस के बारे में जानेंगे जिसको हम घर पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले है ब्लड प्रेशर को मेज़र करने का डिवाइस जिसको हम sphygmomanometer कहते हैं। सो नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है 120 twenty by eighty M M H G. उसके बाद है thermometer. ये तो सभी को पता है thermometer को हम टेम्परेचर मेजर करने के लिए यूज़ करते हैं। सो नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है 36.6 डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पे 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। उसके बाद है pulseoximeter. ये डिवाइस यूज़ करके हम अपने ब्लड में ऑक्सीजन कितने परसेंट होता है उसके बारे में जान सकते हैं। सो ये एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट डिवाइस है। सो हमारे ब्लड में कितना परसेंटेज ऑक्सीजन होना चाहिए, 95 टू 100 परसेंटेज। उसके बाद शुगर चेक करने वाले डिवाइस को हम glucometer कहते हैं। शुगर को हम कई तरीकों से चेक कर सकते हैं। तो पहला है fasting blood sugar. Fasting blood sugar में आपका पेट यानी स्टोमक बिल्कुल खाली होना चाहिए। उसके बाद है पीपीबीएस यानी पोस्ट प्रेंडियल blood sugar. इस शुगर में हम खाना खाने के दो घंटे के बाद टेस्ट करते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप नौ बजे खाना खाते हैं तो आप ग्यारह बजे इस टेस्ट को करिए। उसके बाद है random blood sugar. So random blood sugar में आप खाली पेट भी कर सकते हैं और खाना खा के भी इस टेस्ट को कर सकते हैं। उसके बाद ये है सक्शन मशीन। इसको यूज़ करके हमारे लंग्स पे और थ्रोट पे जितना भी सिक्रेशन होता है उसको बाहर निकाला जाता है। सक्शन मशीन को एस्पिरेटर भी कहा जाता है। सो गाइस, आज का वीडियो इतना तक ही। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए।